Self assessment paper three चल रहा था, आज करेंगे D section. Already A B C कर चुके हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डी सेक्शन का पहले वाला जो क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है sum of first seven term of A P is one eighty two. अच्छा, कोई सेवन, कोई सेवन टर्म का सम मतलब एस सेवन इक्वल टू दे दिया वन एट टू, ठीक है। अच्छा, फिर बोल रहा है if the seventh term and fourth term and seventh seventeen term of A P is one is to five, मतलब A four by A seventeen equal to दे दिया one by five. Find the A P. A P का ए पी क्या होगा वो पूछा है। तो ये एक तो इन्फॉर्मेशन दिया, तो ये जो सम है इसका फॉर्मूला क्या होता है सेवन बाई टू, मतलब एस एन इक्वल टू क्या होता है N by two two A plus N minus one D, ये वाला इसका फॉर्मूला है। तो यहाँ से एन के जगह सेवन है तो seven by two two A plus N minus one मतलब सिक्स हो गया, सेवन माइनस वन, ठीक है, सिक्स हो गया, D equal to one eight two. यहाँ से टू ए, यहाँ से एक बार दो कॉमन ले लेते हैं तो क्या आ जाएगा टू इंटू, यहाँ से ये दोनों से दो कॉमन ले रहे हैं तो दो कॉमन चला गया, तो A plus three D equal to one eight two. ये दो दो कट गया, इधर सेवन से कटते हैं तो सेवन वन बढ़ गया, सेवन दो से सात दूनी चौदह, आठ छः सत्ते बयालीस, ट्वेंटी सिक्स। तो A plus three D equal to twenty six, एक तो इक्वेशन आ गया, ये वाला वन दे देता है। यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर करते हैं ए, ए फोर मतलब क्या हो गया A plus N minus one मतलब थ्री डी। फॉर्मूला क्या होता है A plus N minus one D, यह है ए एन टर्म का फॉर्मूला। तो ए एन मतलब ए फोर, तो फोर के जगह एन के जगह फोर बैठा दिया तो A plus four minus one मतलब थ्री, ठीक है, थ्री डी हो गया। और नीचे वाला ए प्लस सिक्सटीन डी, सत्रह माइनस वन सिक्सटीन हो जाता है, तो ये फाइव आ गया। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, फाइव प्लस पंद्रह डी इधर हो रहा है ए प्लस सिक्सटीन डी, ये आया था फाइव ए, ये इधर लेके आया है ए, और ये भी इधर लेके आ रहे हैं, तो fifteen D minus fifty sixteen D zero, तो ये आ गया फोर ए और इधर आ गया minus D equal to zero. ये नंबर टू इक्वेशन दे देते हैं, तो दोनों को एलिमिनेशन करते हैं, ठीक है।
ये दोनों को एलिमिनेशन कर रहे हैं। तो डी को हटाते हैं तो ये थ्री से मल्टीप्लाई हुआ है, इसको भी थ्री मल्टीप्लाई करते हैं तो ए प्लस थ्री डी हो गया इक्वल टू ट्वेंटी सिक्स, और इधर थ्री से मल्टीप्लाई करने से बारह A plus three D minus three D equal to zero, ये कट गया, इधर हो गया thirteen A equal to twenty six, तो ए इक्वल टू आ जाएगा twenty six by thirteen equal to two, तो ए का वैल्यू आ गया टू। और दूसरा डी का वैल्यू निकालते हैं, इस इक्वेशन में ही बैठा देते हैं four A minus D is equal to zero, यहाँ पर दो बैठाते हैं तो टू इंटू ए, ए मतलब हो गया four into two, four into two minus D is equal to zero, तो डी इक्वल टू हो गया एट, तो एट आ गया कॉमन डिफरेंस। तो फाइनली हम लोगों को ए पी निकालना था, ए पी क्या हो जाएगा, पहले टर्म मतलब ए, फिर दूसरा टर्म ए प्लस डी होता है, फिर two, two A plus two D, फिर ए प्लस थ्री डी, ऐसे होता है डॉट डॉट डॉट। तो ए वाला दो हो गया, फिर दो प्लस एट इक्वल टू, फिर दो प्लस दो इंटू एट, फिर दो प्लस थ्री इंटू एट, ऐसे करते चले जाएगा। तो दो इधर हो गया टेन, इधर सोलह सत्रह अठारह, इधर आठ तीन से चौबीस पच्चीस छब्बीस, ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। तो ये ए पी आ गया आपका two ten eighteen twenty six, ठीक है। चलो नेक्स्ट। अच्छा नंबर बी में बोल रहा है sum of first Q term of A P, ये वाला बोल दिया। अच्छा sum of Q term equal to sixty three Q minus three Q square, ये दे दिया। फिर बोल रहा है इफ पीथ टर्म इज, तो पीथ टर्म मतलब A P equal to sixteen, sixty minus sixty, find the value of P, P का वैल्यू पूछा है, पी इक्वल टू जिज्ञासा चिन्ह, और also find the eleven term, तो ए इलेवन भी पूछा है क्या होगा, ठीक है। तो ये जब दे दिया मतलब एस क्यू इक्वल टू दे दिया sixteen Q minus three Q square, तो एस वन क्या आ जाएगा सिक्सटी थ्री इंटू क्यू के जगह जस्ट वन बैठा रहा है तो वन स्क्वायर हो गया सिक्सटी थ्री माइनस थ्री मतलब सिक्सटी हो गया। फिर एस टू निकलते हैं, एस टू क्या हो जाएगा, फिर क्यू के जगह टू, तो sixty three into two minus three into two square, हो गया ये सिक्स और इधर बारह, इधर हो गया चार, तो चार बारह, तो माइनस करने से आ जाएगा कितना, फोर वन वन। तो ये आ गया एस टू। यहाँ से हम लोग फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस मिल जाएगा। एस वन मतलब एक टर्म का सम, तो एक टर्म का सम मतलब फर्स्ट टर्म का ही सम, मतलब फर्स्ट टर्म और तो कुछ नहीं है। तो S one equal to A होता है, फर्स्ट टर्म ही होता है, तो फर्स्ट टर्म आ गया सिक्सटी। अच्छा, एस टू में क्या रहता है, एस टू में रहता है A one plus A two, माने first term plus second term. तो फर्स्ट टर्म हो गया सिक्सटी, सेकेंड टर्म क्या आ जाएगा, इधर ये दोनों मिला के माने दोनों का sum one four one one four है, तो finally A square equal to क्या, ए टू इक्वल टू क्या आ जाएगा, one one four minus sixty, तो आ गया कितना फोर, और इधर हो गया फाइव, फोर तो और इधर सिक्स फाइव, हाँ तो ए टू आ गया फाइव, ए टू आ गया फिफ्टी फोर, और आ, पहले वाला टर्म सिक्सटी था, तो दोनों टर्म क्या क्या आ गया, हम्म, पहले वाला टर्म आया सिक्सटी, तो एक तो सिक्सटी हो गया, माने आपका जो ए पी है वो इस टाइप का है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ माइनस करने से आपको डी मिल जाएगा, तो ए इक्वल टू आ गया सिक्सटी, डी इक्वल टू आ जाएगा fifty four minus sixty equal to आ गया कितना माइनस सिक्स, तो डी इक्वल टू आ गया माइनस सिक्स और ए इक्वल टू आ गया सिक्सटी। तो यहाँ से अभी पी का वैल्यू पूछा था, तो ए पी मतलब ये वाला, तो ए पी इक्वल टू क्या होता है, A plus P minus one D equal to minus sixty. A का वैल्यू आया था सिक्सटी, तो सिक्सटी बैठा देता है, P minus one D equal to आया था माइनस सिक्स, माइनस सिक्स आया था तो हाँ माइनस सिक्स आया था, तो माइनस सिक्स बैठा दिया, इधर हो गया माइनस सिक्सटी, ये इधर चला गया तो आ गया P minus one minus sixty equal to minus sixty plus minus है माइनस सिक्सटी, तो आ गया minus one twenty, P minus one equal to minus twenty, ये वाला नीचे ले लेते हैं तो P minus one equal to minus one twenty by minus six, तो ये चला गया कितना दो जीरो, तो पी इक्वल टू आ जाएगा कितना ट्वेंटी प्लस इधर वन मतलब ट्वेंटी वन, पी का वैल्यू आ गया ट्वेंटी वन। ये एक तो पूछा था पी का वैल्यू, तो ये ट्वेंटी वन आ गया। फिर अभी पूछा है ए इलेवन, तो ए इलेवन मतलब इलेवेंथ टर्म, तो A plus eleven minus one D, A equal to sixty और ये टेन हो गया, ये वाला माइनस सिक्सटी, तो आ गया sixty minus sixty equal to zero, तो ए इलेवन क्या है ज़ीरो, ये आंसर दूसरा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट थर्टी थ्री में देखते हैं क्या है। थर्टी थ्री में बोल रहा है, एक तो पॉलिनोमियल दे दिया, अच्छा यहाँ पर एक तो पॉलिनोमियल दे दिया, देखे बोल रहा है where a is a non zero real number, one zero of polynomial is three times the other zero, find the value of a, show your work. अच्छा कोई पॉलिनोमियल दे दिया, इसका दो जीरो जो होता है, मतलब पॉलिनोमियल का ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का दो जीरो आएगा, तो दो जीरो जो बोल दिया वो वाला बोल दिया, एक ठो एक ठो का माने एक ठो दूसरा का थ्री टाइम्स है, मतलब एक ठो अल्फा होने से दूसरा थ्री अल्फा है, ठीक है। तो इसका जो पहले वाला कंडीशन होता है सम का, सम इक्वल टू क्या होता है, alpha plus three alpha is equal to क्या आ जाएगा, माइनस बी बाई ए। तो बी यहाँ पर हो गया माइनस एट, तो minus minus eight by A, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया, इधर four a alpha equal to आ गया एट बाई ए, इधर फोर फोर काट देते हैं तो ये आ जाएगा दो, तो अल्फा इक्वल टू आ गया टू बाई ए, एक तो ये कंडीशन आया, ठीक है। दूसरा जो प्रोडक्ट का रहता है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या होता है दोनों का, alpha into three alpha is equal to क्या होता है, माइनस ये सी बाई ए होता है। तो सी मतलब यहाँ पर आ गया कांस्टेंट माने थ्री बाई ए, तो थ्री बाई यहाँ पर ए है इसलिए ए डायरेक्ट यहाँ पर ए ही आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया थ्री अल्फा स्क्वायर, तो थ्री थ्री कट गया, तो अल्फा स्क्वायर इक्वल टू आ गया वन बाई ए। अच्छा ए का ए अल्फा का वैल्यू टू बाई ए, तो टू बाई ए यहाँ पर बैठाते हैं, वो square equal to one by A, तो ये आ गया four a square by one by A. अच्छा यहाँ से आप लोग कभी भी ऐसे काटेंगे नहीं, माने ये इधर ए है इधर ए स्क्वायर है तो काट के इधर ए कर दिया, ऐसे कभी करेंगे नहीं, ये ऑलवेज कॉमन लेके करना पड़ता है, ये गलत है, माने ऐसे कटने से ये गलत है। ये a not equal to zero होने से ये कटता है। अगर ये not equal to zero condition दे दिया, यहाँ पर अगर आपको गिवन कंडीशन में a not equal to zero बोल देगा, माने यहाँ पर ए का जो वैल्यू पूछा है यहाँ पर अगर not equal to बोल देगा जीरो तभी वो कट पाएगा, तो नहीं, नहीं कटेगा, ठीक है। तो यहाँ कंडीशन दिया नहीं तो डायरेक्ट हम लोग काटेंगे नहीं, इसको ऐसे करना है, क्रॉस गुण करिए तो फोर ए आ गया, इधर इक्वल टू ए स्क्वायर आ गया, तो ए स्क्वायर माइनस फोर ए इधर लेके गया इक्वल टू जीरो होगा, तो यहाँ से यहाँ कर देते हैं, इधर कर देते हैं, तो ए स्क्वायर से ए कॉमन ले लिया और ए माइनस फोर आ गया इक्वल टू ज़ीरो। तो ए का वैल्यू दो ठो आएगा, a equal minus four equal to zero, तो ए इक्वल टू फोर, तो ए का वैल्यू दो आया, एक ठो ये ये। तो अभी ये सेटिस्फाई कर रहा है क्या देखना पड़ेगा यहाँ पर इक्वेशन में। तो ए इक्वल टू जब जीरो बैठाएंगे तो इसका कंडीशन क्या हो जाएगा, ए इक्वल टू जीरो बैठाने से ये वाला जीरो हो जाएगा, तो माइनस एट प्लस थ्री ये आ जाएगा। तो ये एक तो लीनियर इक्वेशन है, लेकिन ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो इसीलिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ऑलवेज एक्स स्क्वायर का वैल्यू रहना चाहिए। तो एक्स ए इक्वल टू जब जीरो बैठेंगे एक्स स्क्वायर का वैल्यू माने ये वाला टोटल जीरो हो जा रहा है, तो इसीलिए x not equal to zero होगा, मतलब एक्स जीरो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को। तब हम लोग बोलेंगे ये नहीं चलेगा, तो क्या ए का वैल्यू तब फोर आ जाएगा। लेकिन आपको ये निकाल के दिखाना है, ऐसे यहाँ से काट दीजिएगा, ये गलत है, ठीक है। तो ए का वैल्यू आ गया फोर, तो वही पूछा था find the value of a, तो ए का वैल्यू आ गया फोर, ठीक है। जीरो नहीं होगा क्योंकि जीरो आपका इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपका लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट हो जा रहा है। अच्छा, फिर क्या बोल रहा है, what is the shape of graph P x given reason for your answer. अच्छा, तो हम लोगों का जो ग्राफ आया, ए अगर इसमें बैठा देते हैं ए का वैल्यू, तो आ गया फोर एक्स स्क्वायर, जो पॉलिनोमियल है वो आ गया फोर एक्स स्क्वायर, फिर minus eight x plus three, शायद थ्री था, हाँ। तो ये क्या है, ये पैराबोला का इक्वेशन है तो होता है, माने हम लोगों का जो आ, आपका लीनियर इक्वेशन होता है स्ट्रेट लाइन, ये पैराबोला, फिर क्यूबिक इक्वेशन कर्व का होता है, इस टाइप का होता है। तो ये पैराबोला का इक्वेशन होता है। तो पैराबोला कैसे होता है, ऐसे या ऐसे, ठीक है, इस टाइप का, ठीक है। तो ये जो पैराबोला है, ये ए का वैल्यू अगर पॉजिटिव होता है, ए इक्वल टू अगर पॉजिटिव होता है, ठीक है, तो पॉजिटिव होने से ये वाला ऊपर खुला रहता है। अगर ए का वैल्यू नेगेटिव आएगा, माने ये समझ लीजिए पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव हो गया, तो नेगेटिव अगर होता है ए का वैल्यू, तब ये नीचे तरफ खुला रहेगा। तो ये पॉजिटिव है, माने ए का वैल्यू पॉजिटिव मतलब ये फोर वाला पॉजिटिव है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट को ही ए बोलता है, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, इसीलिए ये ऊपर दिक में खुलेगा, मतलब आप बोल सकते हैं आप अपराइट पैराबोला बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप वर्ड ओपन पैराबोला, पैराबोला, ठीक है। तो अपसाइड ओपन पैराबोला, ठीक है, अपराइट ओपन पैराबोला बोल सकते हैं, ठीक है। ऊपर दिखे खुला रहेगा पैराबोला, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट 34 में बोला है wooden article was made up by scooping out of hemisphere from each end of the solid cylinder as shown in the figure. If height of the cylinder itna uh, and its base itna, find the total surface area of the cylinder uh, article. तो कोई ऐसे एक ठो आर्टिकल है जो सिलेंडर शेप का है, मतलब ऐसे एक ठो सिलेंडर है, इस टाइप का सिलेंडर था, इसके अंदर से ऐसे हेमी सर्कल माने आपका हेमिस्फीयर का माने हेमिस्फीयर करके इसका स्कूपिंग किया हुआ है, मतलब आधा सर्कल आधा जो स्पेयर है होता है उस टाइप का ये अंदर से निकाल लिया। तो ये होने के बाद जो शेप रहता है इसका आपका टोटल सरफेस एरिया पूछा है। तो पहले तो ये इधर ऐसे एक ठो सिलेंडर का सरफेस एरिया आ जाएगा, तो सिलेंडर का सरफेस एरिया क्या आ जाएगा टू पाई आर एच, ठीक है। फिर ये, ये जो हेमिस्फीयर है इसका सरफेस एरिया आएगा, तो ये क्या होता है, ये टू पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। और इधर भी सेम चीज, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर देने से दो तरफ ऐसे हेमिस्फीयर हो गया, ठीक है। तो ये टोटल सरफेस एरिया आ गया, टोटल सरफेस एरिया। तो अभी इसमें क्या क्या चीज़ है, यहाँ से अगर आ, यहाँ पर जो डिटेल्स दिया हुआ है इसमें बोल दिया हाइट बोल दिया, मतलब एच इक्वल टू बोल दिया टेन सेंटीमीटर, ठीक है। रेडियस बोल दिया कितना थ्री पॉइंट फाइव, ये दोनों का ही हेमिस्फीयर का और सिलेंडर दोनों का रेडियस ही सेम है। तो यहाँ से मतलब ये आर एच ये सब कॉमन रहता है, मतलब मतलब ये आर और इसका आर सेम है, तो यहाँ से हम लोग कुछ कॉमन ले सकते हैं, तो जल्दी हो जाएगा इसीलिए। तो टू पाई आर ये कॉमन लेते हैं, तो इधर एच पड़ा रहा, इधर टू निकल गया तो टू पड़ा रहा और पाई आर ये पड़ा रहा, ठीक है। तो फाइनली इसका वैल्यू बैठाते हैं twenty two by seven, R का वैल्यू है three point five, H equal to हो गया ten plus two into three point five, यहाँ से ये कट गया पॉइंट फाइव हो गया, इधर ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और इसको मल्टीप्लाई करने से टेन प्लस ये वाला आ गया सेवन, तो आ गया सत्रह। तो इधर एक एक करके कर लेते हैं, ये वाला हो जाएगा forty four into point five और इधर आ गया सेवनटीन, तो ये वाला कितना आ रहा है, forty four into five point five, तो आ रहा है कितना, पाँच पाँच कुड़ी, ट्वेंटी टू, तो पॉइंट आ गया ट्वेंटी टू आ गया। फिर सेवेंटीन से सत्रह, सात दूने चौदह, एक पंद्रह, फिर वन से करते हैं ट्वेंटी टू, तो four seven three, three seven four, इतना ये टोटल सरफेस एरिया है। तो इसका यूनिट स्क्वायर होगा, तो यूनिट कितना है सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो फाइनली इसका आंसर आ गया three four, three seven four, three seven four centimetre cube square, ठीक है, टोटल सरफेस एरिया। अच्छा दूसरा चलो चलते हैं, इसमें बोल रहा है from a solid cylinder of height इतना, कोई सिलेंडर का हाइट है ट्वेंटी मीटर एंड डायमीटर इतना बोल दिया, a conical cavity of height इतना एंड रेडियस इतना इज हॉलोड आउट, ठीक है, निकाल लिया। Find the total surface area of the remaining solid, वही सेम चीज़ टाइप का uh, दे दिया, यहाँ पर हेमिस्फीयर नहीं है, यहाँ पर कोन है, तो ऐसे एक तो सिलेंडर दे दिया, सिलेंडर का बोल दिया हाइट बोल दिया ट्वेंटी सेंटीमीटर और डायमीटर बोल दिया, मतलब रेडियस क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। डायमीटर दे दिया बारह, तो बारह का हाफ हो जाएगा रेडियस, बारह by two equal to six, तो सिक्स हो गया रेडियस। तो यहाँ से एक ठो, आ, एक ये तो हो गया, और अभी एक ठो कनिकल आपका कैविटी हाइट ऑफ इतना, तो एक ठो कोन निकाल दिया इस, माने ये जो से, से, माने सिलेंडर है यहाँ से एक ठो कोन निकाल दिया, जिसका कोन का हाइट बोल दिया, ये हाइट बोल दिया एट और रेडियस बोल दिया सिक्स, मतलब ये वाला एंड टू एंड ही है क्योंकि इसका भी सिक्स है तो ये भी एंड टू एंड है, मतलब पूरा एंड से ही ये कट गया, ठीक है। तो ये सिक्स हो गया। अभी ये जो बचा हुआ चीज़ है इसका टोटल सरफेस एरिया पूछा है, तो टोटल सरफेस एरिया क्या आ जाएगा, टोटल सरफेस एरिया पहले तो सिलेंडर का कर्व टोटल सरफेस एरिया निकालना है, जैसे यहाँ पर निकाला था, यहाँ पर निकाला था ये वाला पूरा, फिर ये ऊपर वाला और ये नीचे वाला, ये ऐसे निकाला था, यहाँ पर भी सेम चीज़। तो पहले तो सिलेंडर का होगा, वो आ जाएगा two pi R H plus ऊपर में प्लेन सरफेस है, मतलब यहाँ पर पूरा ढका हुआ है, तो ये आ जाएगा एक सर्कल का, तो ये वाला ऊपर वाला हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। फिर नीचे का जो है वो वाला क्या आ जाएगा, ये वाला, ये वाला आता है, माने ये इसका जो कर्व सरफेस एरिया है वो होता है पाई आर एल, माने ये जो कोन का है सरफेस एरिया ये पाई आर एल होता है। तो यहाँ से ये वाला टोटल सरफेस एरिया आ गया। सबका आर एक है तो हम लोग आर पाई कॉमन ले सकते हैं। तो टू यहाँ से पाई आर कॉमन ले लिया, तो इधर क्या पड़ा रहा टू एच प्लस, अच्छा एच मतलब हो गया ये जो एच है इसका एच माने एच जो है वो सिलेंडर का है, तो दो एच अलग अलग है, एक कोन का एच है एक तो सिलेंडर का एच है। तो कोन का एच आप कैपिटल लेटर लिख सकते हैं, तो एक आपका सिलेंडर का कैपिटल एच कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कैपिटल एच इक्वल टू ट्वेंटी और जो कोन का है वो एच इक्वल टू दे देता है एट स्मॉल एच, ठीक है। तो फाइनली ये टू एच पढ़ा पढ़ा रहा है, इधर से आ गया आर और इधर से आ गया पाई आर कॉमन चला गया तो एल आ गया। तो एल निकालना होगा क्योंकि यहाँ पर पाई को तो सबको पता है, pi twenty two by seven होता है, आर भी पता है, एच भी पता है, आर भी पता है, एल निकालना पड़ेगा। तो एल कहाँ से निकालेगा, यहाँ से एल निकल जाएगा, पाइथागोरस का थ्योरम से एल निकलता है। तो ये वाला एट है, हाइट एट हो गया और ये वाला बेस हो गया एट सिक्स, तो आपका एल कितना हो जाएगा, ये वाला एल होता है लेटरल आपका हाइट व सरफेस, माने ये लेटरल जो होता है ये वाला, तो ये वाला क्या आ जाएगा root over eight square plus six square, तो ये आ गया सिक्सटी फोर और इधर थर्टी सिक्स, तो फाइनली आ गया हंड्रेड। तो एल का वैल्यू आ गया टेन, तो टेन से सब यूनिट आपका सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर ना मिलीमीटर देख लीजिएगा, सब सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर में है। तो अभी यहाँ पर बैठाते हैं सब वैल्यू एक एक करके। ये आ गया twenty two by seven, R का वैल्यू आ गया था सब में सिक्स, ये आपका आर का वैल्यू सब में सिक्स, तो सिक्स बैठा देते हैं, ये सिक्स, फिर टू एच, एच कितना है कैपिटल एच ट्वेंटी प्लस आर, ये सिक्स हो गया, एल इक्वल टू आ गया टेन, तो टेन इधर बैठा देते हैं। तो finally twenty two by seven into six, ये आ जाएगा फोर्टी, इधर आ गया sixteen, two two seven into six into इधर आ गया फिफ्टी सिक्स, तो सेवन से काटते हैं सात अष्टे छप्पन एट, तो आठ छः अष्टे अड़चालीस, forty eight into twenty two कितना आएगा, आठ आठ दूने सोलह, आठ नाइन नाइन सिक्स, तो सिक्स इधर आ गया फिर, तो one thousand five fifty six इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये आ जाएगा टोटल सरफेस एरिया, ठीक है। तो टोटल सरफेस एरिया में ये ऊपर वाला सरफेस है, एक ठो सिलेंडर वाला सरफेस है और एक ठो कोन का सरफेस है, ठीक है, ये वाला, ठीक है। तो फाइनली आपका ये वाला आ गया one zero five six centimetre square, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, बोला है two differ two different dice are thrown together, find the probability that the number obtained have even sum. अच्छा, तो ये एक तो हम ले लेते हैं डाई, माने डाइस दो डाइस थ्रोन करने के बाद जो कॉम्बिनेशन आता है वो दिखाने से जल्दी हो जाएगा, तो दिखा देते हैं एक बार। अच्छा, यहाँ पर चार्ट लेके आया, तो यहाँ पर बोल रहा है इवेन सम। इवेन सम मतलब सम का वैल्यू इवेन होना चाहिए। तो कहाँ पर इवेन हो रहा है देखिए, यहाँ पर आ रहा है, ये वन वन प्लस करने से आपका दो आ जाएगा, फिर दो दो, फिर ये तीन तीन भी, माने मतलब ये लाइन में जितना है, ये लाइन में जितना है ये सब इवन नंबर देगा, ठीक है। तो एक बार दाग देते हैं नीचे से, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला। फिर दूसरा जो है यहाँ से देखिए, ये, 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 फिर ये वाला, ये वाला, इधर भी सेम चीज, साम यहाँ से होगा, ये, ये, ये वाला, ये वाला, फिर ये, ये, तो ये टोटल आपका माने जो कॉम्बिनेशन होगा ये 18 आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप देखिएगा तो ये 18 आ जाएगा। तो आपका टोटल जो सम है इवन नंबर का सम, तो probability of even number, sum of even number, sum of even number ये आ जाएगा 18। और टोटल आपका आउटकम कितना होता है 36, क्योंकि सिक्स इंटू सिक्स दो डाइस में, मतलब दो डाइस का सिक्स ऑप्शन रहता है, तो सिक्स इंटू सिक्स तो छत्तीस आ गया, तो फाइनली ये हाफ आ जाएगा, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन इस टाइप का है, ठीक है। अच्छा, दूसरा में बोल रहा है इवेन प्रोडक्ट। अच्छा, यहाँ पर इवेन प्रोडक्ट है, तो ये भी यहाँ से ले लेते हैं तो ठीक रहेगा। अच्छा, ये वाला ऐसे आ गया, एक मिनट, यहाँ से दिखा देते हैं। तो यहाँ पर जो दिया हुआ है ये बोल रहा है प्रोडक्ट, इवन नंबर का प्रोडक्ट। प्रोडक्ट कहाँ पर इवन नंबर होगा? इवन नंबर तभी होगा जो कोई भी ऑप्शन में एक ठो इवन नंबर रहता, माने मतलब प्रोडक्ट मतलब हो गया, जैसे ये प्रोडक्ट हो गया वन इंटू वन मतलब वन आ गया, ये वन इंटू टू टू आ गया, तो इस टाइप का। तो इस टाइप का होने से एक इवन नंबर रहने से तो होगा ही, फिर दो इवन नंबर हो जाएगा, उसका प्रोडक्ट भी इवन होगा। तो जो इवन नंबर और नंबर है इस टाइप का है ये वाला, ठीक है, यहाँ पर ऐसे कर देते हैं, एक तो ये हो गया, मतलब ये वाला जो आएगा फिर ये माने मतलब ये जो पूरा सिस्टम है ये पूरा आ जाएगा इवन नंबर का। तो एक दो तीन चार पाँच छः सब इवन नंबर में आ जाएगा, सब प्रोडक्ट करने से इवन नंबर आएगा। सेम चीज़ यहाँ पर भी आएगा, ठीक है, फिर ये नंबर भी आएगा पूरा प्रोडक्ट में, ठीक है। अभी दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है, दूसरा हम बोला जे ये तो दोनों माने एक इवन नंबर ये ऑड नंबर, तो यहाँ पर जैसे इवन नंबर दो है तो यहाँ पर भी देखिए ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला सब ये माने दो इंटू वन आपका दो ही आएगा, दो इंटू थ्री दो ही सिक्स आएगा, माने इवन नंबर आएगा। फिर यहाँ पर भी और ये वाला मतलब क्या हो गया, ये वाला, हाँ ये वाला और ये वाला, तो आपको कितना हो रहा है, इधर आ गया था, इधर आ गया सिक्स, इधर आ गया सिक्स, इधर आ गया सिक्स, फिर इधर एक ठो एक ठो एक ठो, मतलब ये तीन तीन करके इधर तीन इधर तीन इधर तीन, तो आ गया कितना टोटल हो गया, इधर सिक्स, ये वाला सिक्स, फिर ये वाला सिक्स, ये वाला सिक्स, तीन सिक्स आ गया, तीन थ्री आ गया, तो फाइनली कितना हो गया आपका छः तीन छः अठारह, अठारह तीन चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन आ रहा है। तो ट्वेंटी सेवन का प्रोडक्ट इवन नंबर आएगा, तो probability of even product equal to हो जाएगा twenty seven by thirty six. तो ये काटने से नौ से काटिए थ्री हो जाएगा चार, तो थ्री बाई फोर आ जाएगा। ये इसका कॉम्बिनेशन आ गया, ठीक है। अच्छा ये वाला ख़त्म हो रहा है, इसको अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो देखिए फिर से एक बार दिखा देते हैं। माने इवन नंबर प्रोडक्ट कब होगा, either even number into even number, तभी ये इवन नंबर आएगा प्रोडक्ट में, इवन नंबर आएगा। अगर इवन नंबर आता है तो और एक तो कॉम्बिनेशन होता है even number into odd number, ये भी आपको इवन नंबर देगा, ठीक है। लेकिन ऑड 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 कभी भी ऑड इंटू ऑड कभी भी इवन नंबर नहीं देगा, इवन नंबर नहीं देगा। तो ये कॉम्बिनेशन छोड़ के बाकी सब आ जाएगा। तो ऑड ऑड कहाँ पर है, ऑड ऑड अगर ग्रीन से करते थे तो देखिए मैंने उल्टा कर रहे हैं हम लोग अभी, ये ऑड ऑड है, दोनों ऑड है, यहाँ पर दोनों ऑड है, यहाँ पर दोनों ऑड है, ये दोनों ऑड है, ये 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 है ऑड है, मतलब आपका नाइन ठो ऑड है, माने इधर तीन इधर तीन इधर तीन, तो नाइन नाइन वाला आपका ऑड है, तो बाकी सब इवन नंबर प्रोडक्ट माने प्रोडक्ट का इवन नंबर आएगा। तो नाइन छोड़ के बाकी, तो थर्टी सिक्स से अगर नाइन छोड़ देंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन आपका इवन नंबर आएगा, तो ट्वेंटी सेवन बाई टोटल आपका थर्टी सिक्स है, तो ये आ जाएगा थ्री बाई फोर, ठीक है। इस टाइप का है, जहाँ से भी करेगा इस टाइप का होगा, ठीक है। अच्छा चलो ये वाला सेक्शन ख़त्म हो रहा है, दूसरा सेक्शन जितना जल्दी हो सके करेंगे। Okay, thank you.